हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस हमने पटवारी लेखपाल के जो 12 फरवरी यानी कि आज का एग्ज़ाम हुआ था तो उसके हिंदी के 20 क्वेश्चन के सॉल्यूशन कर लिए हैं। साथ ही जीएस और अपनी रीजनिंग के भी हमने 40 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। तो अब हमारा भाग तीन पार्ट थ्री है राज्य से संबंधित विविध ज्ञान, यानी कि उत्तराखंड की जितनी भी जीएस है उससे 40 क्वेश्चन आए हैं। तो देखते हैं कैसे हैं क्वेश्चन और उनका जो है सॉल्यूशन क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, निम्न में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में दारमा तथा व्यास घाटी को जोड़ता है? तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीटेड रहता है हमेशा। तो राइट आंसर इसका होगा सिनला दर्रा। अब देखिए सिक्सटी टू में पूछा है, मीजोट्रोपिस पेलिटा पटवा के संदर्भ में निम्न कथनों को देखना है। फ़र्स्ट है, ये नीलगिरी की स्थानिक है, ये आईयूसीएन की रेड डाटा सूची में क्रांतिक संकटाग्रस्त के रूप में सूचीबद्ध है। यह प्रजाति वन कटाव, आवास विखंडन तथा वनाग्नि के कारण खतरे में है। तो यह भी सही है। आपका जो फ़र्स्ट वाला है वो कथन गलत है। तो यहाँ पर देखिए केवल एक और सॉरी दो और तीन यहाँ पर राइट आंसर होगा। अब है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, उत्तराखंड का द्वितीय प्लास्टिक के पुनर्चक्रीकरण से डीजल तथा उत्पादन का संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा Bhimtal. Question number sixty four है, हिमालयन मसाला उद्यान डैश में वन अनुसंधान केंद्र हल्द्वानी द्वारा स्थापित किया गया है, Sauni Ranikhet. Question number sixty five में निम्नलिखित दर्रों में से कौन एक उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो डेपसा दर्रा जो है उत्तराखंड का नहीं है, बाकी मुलिंगला, माणा और नीति दर्रा यह सभी उत्तराखंड के दर्रे हैं। नंदा कोट पर्वत चोटी की ऊंचाई, ज़्यादातर आपसे नंदा देवी की ऊंचाई पूछी जाती थी, लेकिन इसमें नंदा कोट पर्वत चोटी की ऊंचाई पूछी गई है तो छह हजार आठ सौ इकसठ मीटर राइट आंसर होगा। कोटेश्वर गुफा जो कि शिव से संबंधित है वो आपकी रुद्रप्रयाग ज़िले में स्थित है। उत्तराखंड के निम्नलिखित जनपदों में से दूनागिरी पर्वत शिखर कहाँ है? तो यह चमोली में है। अब बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। गंगा, गंगोत्री गंगा का उद्गम स्थल है, सतोपंथ जो है बद्रीनाथ के पास है चमोली में, और भागीरथी खरक बद्रीनाथ के पास है। मिलम जो है गंगोत्री के उत्तर माना घाटी में है, यह बिल्कुल गलत है। मिलम ग्लेशियर जो है कहाँ है? पिथौरागढ़ ज़िले में है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट देख लीजिए, इसमें बोला है सॉरी सेवेंटी है, निम्न में से कौन कुमाऊं परिषद के संस्थापकों में नहीं थे? हरगोविंद पंत, गोविंद बल्लभ पंत और लाला इंद्रलाल, ये तीनों ही कुमाऊं परिषद के संस्थापकों में थे, लेकिन दर्शन लाल पांडे इसमें आ, जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष 1988 में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, भारत की पहली तरल दर्पण दूरबीन कहाँ स्थापित की गई है? राइट आंसर इसका होगा देवस्थल में। निम्न में से उत्तराखंड के किस ज़िले में ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सर्वप्रथम आरंभ की गई? तो राइट आंसर इसका होगा पौड़ी गढ़वाल ज़िले। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, नीति आयोग द्वारा जारी किए गए सतत विकास सूचकांक 2020-21 में उत्तराखंड ने डैश स्थान प्राप्त किया है।
तो इसका राइट आंसर होगा दूसरा स्थान। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, उत्तराखंड अर्थव्यवस्था में कौन सा राजस्व का प्रमुख स्रोत नहीं है? देखिए, जंगलात, खनन और पर्यटन तीनों ही प्रमुख स्रोत है, लेकिन जो फ़िल्म उद्योग है वो उतना खास नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, उत्तराखंड में निम्नलिखित जिलों में से किसकी जनसंख्या सबसे कम है? तो हरिद्वार की तो वैसे ही सबसे ज़्यादा है और देहरादून, पिथौरागढ़ की भी, लेकिन बागेश्वर जो है क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों की दृष्टि में सबसे कम जिला है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन उत्तराखंड में रोजगारों, युवाओं को रोज़गार प्रदान करने के लिए कौन सा पोर्टल शुरू किया गया है? तो आशा पोर्टल, होप पोर्टल का भी नाम आपने सुना होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट में पूछा है कि किस परमार शासक ने बावन गढ़ियों को गढ़वाल राज्य के रूप में संगठित किया? तो राइट आंसर इसका होगा अजय पाल ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने कुमाऊं नरेश बाज बहादुर चंद को बहादुर की उपाधि से सम्मानित किया था? राइट आंसर इसका होगा शाहजहां। क्वेश्चन नंबर एट्टी है, निम्नलिखित में से किसने गढ़वाली सैनिकों की पेशावर कांड में पैरवी की थी? तो यह है barrister Mukundi Lal. Question number eighty one है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? देखिए गढ़वाल जागृति संस्था जो है उन्नीस सौ उनतालीस में बनी। राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एटी टू है, मानसखंड में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को राम क्षेत्र कहा गया? तो अल्मोड़ा को राम क्षेत्र कहा गया था। लाखा मंडल मंदिर का निर्माण किस शैली में किया गया है? तो यह नागर शैली में किया गया है। निम्नलिखित वृक्षों में से कौन सा उत्तराखंड राज्य में नहीं पाया जाता है? तो ब्लू पाइन, स्प्रूस और देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं, लेकिन भेंदी के वृक्ष नहीं पाए जाते हैं। निम्नलिखित नदियों में से कौन एक रामगंगा की सहायक नदी नहीं है? तो राइट आंसर इसका होगा लिसार। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स है, कॉर्बेट नेशनल पार्क के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? यह भारत का पहला वृहत राष्ट्रीय उद्यान है, बिल्कुल सही है। इसकी स्थापना 1936 में हुई थी हेली नेशनल पार्क नाम से, ये भी सही है। इसका पूर्ववर्ती नाम हेली नेशनल पार्क था, यह सही है। इसका कुल क्षेत्रफल 826 वर्ग किलोमीटर है, तो ये गलत होगा। इसका कुल क्षेत्रफल 520 किलोमीटर स्क्वायर है। क्वेश्चन नंबर, तो अभी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वन टू थ्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन है, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु योजना के अंतर्गत उत्तराखंड के कितने शहर कस्बे शामिल किए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो शहर। अब देखिए कुछ क्वेश्चन बचे हैं। क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्नलिखित में से कौन कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर था? तो एडवर्ड गार्डनर, सभी को पता ही होगा। क्वेश्चन नंबर 89 है, देहरादून पर गोरखा आधिपत्य के समय गुरु राम राय दरबार के महंत कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा हर सेवक दास। क्वेश्चन नंबर 90 है, अविभाजित उत्तर प्रदेश की विधानसभा में उत्तराखंड के लिए कुल कितने सीटें थी? तब 22 सीटें थी। क्वेश्चन नंबर 91 है, निम्न में से कौन सी विधानसभा सीट उत्तराखंड में अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए आरक्षित है? तो नानक मत्ता, जो कि उधम सिंह नगर में आती है। 92 में पूछा उत्तराखंड राज्य निर्माण हेतु उत्तर प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम राष्ट्रपति के द्वारा किस तिथि को हस्ताक्षरित किया गया? तो राइट आंसर इसका होगा 28 अगस्त 2000 में। निम्न में से किस समिति ने गैरसैंण को उत्तराखंड की स्थायी राजधानी के रूप में अस्वीकार कर दिया था? राइट आंसर इसका होगा दीक्षित आयोग ने। क्वेश्चन नंबर 94 है, राज्य में महिलाओं को सरकारी सेवाओं के लिए पूछा है कि प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण प्राप्त है तो 30 परसेंट है, और पंचायतों में पूछेंगे तो 50 परसेंट हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 95 है, उत्तराखंड गौरव सम्मान की शुरुआत कब से हुई? तो 2021 से हुई है।
मेलों में बताना है कि 5 अगस्त 2022 को उत्तराखंड सरकार के पर्यटन मंत्री द्वारा एक राजकीय मेले के रूप में घोषित किया गया है जागरा को। 97 में पूछा है, अल्मोड़ा के खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? भीष्मचंद ने। गढ़वाल के किस पवार नरेश ने सुलेमान सिकोह को शरण दी थी? तो दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान सिकोह को किसने शरण दी थी? पृथ्वीपति शाह ने। 99 में पूछा है, चंद काल में नगद के बदले लिया जाने वाला अनाज क्या कहलाता था? कूत कहलाता था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है और लास्ट क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से किस गढ़वाल नरेश ने तिब्बत पर तीन बार आक्रमण किया था? राइट आंसर इसका होगा महीपति शाह। तो इस तरह से हमारे उत्तराखंड जीएस के भी क्वेश्चन सारे सॉल्व हो चुके हैं। तो हमने पटवारी लेखपाल के पूरे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लिया है। तो आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर।